बेटमा में नीदी समरपण अभियान के पूरवही दो लाग 51,000 रुपे की राशी जमा हो गई शिरीराम जनुभूमी तिर्द क्षेत्र नीदी समरपण अभियान के अंतरगत पूरा बाजार महलना समीती ने हिंदू सम्मेलन आयोजित किया इसमें गो सेवा विभाग के साप रमोग पूरुशोत्तम शर्बा ने सम्भोधित किया बेटमा क्षेत्र के एक राम बक्त ने नीदी समरपण अभियान के पूरवही दो लाग 51,000 की राशी सहार्शि प्रदान की अभियान 14 जन्वरी से 27 रोजी तक चलेगा वक्ताओं ने कहा कि मंदे सरकार नहीं समाज के सहयोग से बनना चाहिए कई दिनों से बेटमा नगर में प्रत्यक मोहला समीतियो द्वारा महा आरती और हनुमान 14 का योजन किया जा रहा है बाजार सहीत नगर को भगवा पताकाओं से सजाय गया था कारिक्रम के अध्यक्षता समाज से भी चंद्र शेकर भावसार ने की वो के अतिति खंड संग संचालक तरुन बियानी थे संचालन रवी आदव ने किया और आभार जितेंद्र सी पटेल ने माना बेटमा से राजेंद्र सूर्य वंशी की रिपोर्ट वो तो हिंदू छोक्रों का काम है बेगम बाग चले जाते है चांदन खेड़ी चले जाते है विचार कीजिया क्या हुआ होगा उस समय पर इन पांसो सवा पांसो वर्सों में सतोत्तर बार हिंदू समाज उठकर खड़ा हुआ चार लाग से अधिक हत्या हुए युद्ध में युद्ध में ऐसा नहीं है कि सारे युगा गय थे श्री राम जन्म भूमी तीर्थ छेत्र निधी संग्राव जो अभियान अभी तक जो चल रहा है और आगे भी चलने वाला है इसके तहत अभी ग्रामों में जो हमारे बेटमा खंड के बहुततर गाओं है लगभग गाओं में हम पहुच चुके हैं महाँ पे अभियान समीतियों का निर्माण हो चुका है मंडल में क्रियान वाइन समीतियां जो बनी है उनका भी निर्माण हो चुका है और अब एसे हिंदू सम्मेलोनों के माध्यम से ग्राम और मुहला एकाई एसी हमको हिंदू सम्मेलन करना है जो प्रतेक गाउं में होने वाले हैं और प्रतेक मुहले में होने वाले हैं वहां से हमारा निधी संग्रा का जो अभियान है वो चलने वाला है। इसके पहले हमारा जो बड़े उसके पहले पृतेक हिंदु के घर अमको कहुंचना है। और कुछ एसे पहमासा दान दाता जो है बड़े नामों पर हमारा विचार भी चल रहा है। और उनसे भी हमारा संपर्क चल रहा है और आने वाली 15 जनवरी को जो राम भक्त है प्रतेक हिंदू के घर जाने वाले हैं और निधी संग्रा ऐसा अभियान पूर्ण होने वाले हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें